नमस्कार जोहार, मेरा नाम विवेक कुमार है और Web Samachar 24x7 देख रहे हैं आप। jharkhand के मांडर में अभी जो है वो एक कड़ा मुकाबला चल रहा है। आपको बता दें कि कांग्रेस की प्रत्याशी मांडर उपचुनाव 2022 कांग्रेस की प्रत्याशी शिल्पी नेहा तिर्की और bjp की प्रत्याशी गंगोत्री कुजूर के बीच में कड़ा मुकाबला चल रहा है। काउंटिंग हो रही है और दसवें राउंड की काउंटिंग तक के नतीजे निकल के सामने आ गए हैं। आपको बता दें कि दसवें राउंड पूरे होने तक दस हज़ार छः सौ अठहत्तर वोटों से आगे चल रही है कांग्रेस की प्रत्याशी शिल्पी नेहा तिर्की। गंगोत्री कुजूर को जो कि भाजपा के प्रत्याशी है उनको अभी तक चौंतीस हज़ार एक सौ अंठावन वोट मिले हैं। इसी के साथ साथ शिल्पी नेहा तिर्की को अभी कुल मिला के चौवालीस हज़ार आठ सौ छत्तीस वोट मिले हैं और देव कुमार धान को चौदह हज़ार आठ सौ दो वोट मिले हैं। ये दसवीं राउंड तक के नतीजे हैं। शिल्पी नेहा तिर्की दस हज़ार से ज़्यादा वोटों से आगे चल रही है और इसी के साथ साथ देव कुमार धान को जो वोट निकल के सामने आ रहा है, कहा यह जा रहा है कि यही वो वोट है जो कि भाजपा का हार का कारण बनेंगे। तो बड़ा मुकाबला देखने के लिए मिल रहा मांडर में। जब वोटों की गिनती शुरू हुई उसी समय से शिल्पी नेहा तिर्की जो है वो आगे चल रही है और उन्होंने अपनी बढ़त दसवें राउंड पूरे होने तक बना के रखी है। आगे भी हम आपके लिए लाइव अपडेट जो है वो लेके आते ही रहेंगे, लेकिन अब मुकाबला जो है वो सीधे तौर पे शिल्पी नेहा तिर्की की तरफ जाते हुए दिख रहा है। लेकिन देव देव कुमार धान को जो वोट निकल के सामने आ रहे हैं वो भी प्रचुर मात्रा में वोट निकल के सामने आ रहे हैं। ये वोट कहीं ना कहीं भाजपा को नुकसान करते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि जो देव कुमार धान है वो 2019 में भाजपा के ही प्रत्याशी थे, लेकिन चुनाव हार गए थे। अब देखने वाली बात है कि 21 राउंड का पूरा जो है वो काउंटिंग है, आगे चल के जो है वो क्या नतीजे निकल के सामने आते हैं। नतीजों में बनने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अभी के लिए बस इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।